नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका SSC adda 247 के इस ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर। मैं भृगु स्वागत करता हूं आप सभी का आज के इस the Hindu editorial के vocab show में और एनालिसिस में। सो फटाफट से सभी लोग जुड़ जाइए, let's get started guys. जो भी लोग कनेक्ट हो गए हैं उन सभी को मेरी तरफ से good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. क्या बात है, जबरदस्त, कुछ लोग नए जुड़े हुए हैं, स्वागत है आप सभी का। तो चलिए भैया स्ट्रेट फॉरवर्डली शुरू करते हैं आज के इस सेशन को। और सेशन को स्टार्ट करने से पहले आज के इस सेशन को और भी ऐतिहासिक हिस्टोरिक बनाने के लिए आप सब लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट होगी, एक बार जल्दी से लाइक कीजिएगा और मेरे भाई शेयर करना स्टार्ट कीजिएगा, ठीक है। शेयर कर दीजिएगा इंडिविजुअली, आप लोग अगर शेयर करेंगे तो it will help us a lot. And the most important thing, अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब लाल बटन बटन जरूर प्रेस कर लीजिए बेल आइकन के साथ, ठीक है। अगर आप किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे हैं तो adda247 का ये एप्लीकेशन आपके लिए काफी हेल्पफुल है। डिस्क्रिप्शन में लिंक मौजूद है, जरूर डाउनलोड कर लीजिए। तो चलिए भैया एक बार जल्दी से जान लेते हैं हमारे इस सेशन की समरी क्या है। ये सेशन समरी सामान्य रूप से उन लोगों के लिए जो पहली बार हमारे इस सेशन में जुड़ रहे हैं और उनको पता होना चाहिए कि हम क्या-क्या डिस्कस करेंगे, जिससे वो अंत तक इस सेशन को अटेंड करें। तो सबसे पहले कोट ऑफ the day, उसके बाद रिवीजन ऑफ द वर्ड्स, कल के जो वर्ड्स थे उनको रिवाइज करेंगे फटाफट से। इडियम्स एंड फ्रेजेस रहेंगे, उसके बाद editorial के वर्ड्स रहेंगे, उसके बाद वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन मेनली, उसके बाद इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज का डिस्कशन करेंगे, एरर डिटेक्शन रहेगा, उसके बाद editorial का पैराग्राफ, राइट, एक पैराग्राफ जिसे हम लोग डिस्कस करेंगे, और अंत में होमवर्क। होमवर्क नया मिलने से पहले कल जिन जिन लोगों ने, कल एकदम ऐतिहासिक जबरदस्त था कल, और आज मैक्सिमम और भी लोग फटाफट से आंसर करेंगे। तो चलिए भैया कोट ऑफ the day से शुरू करते हैं। Success is dependent on effort, एक सिंपल सा सीधा सा कोटेशन जो हमें हमारे जीवन में फॉलो करना चाहिए। अगर हम हमारे जीवन में सफल होना चाहते हैं तो हमें जितना अथक प्रयास, बोलते हैं ना, efforts are indeed very important. बिना एफर्ट्स के सक्सेस मिलना मुश्किल है, तो आपको एफर्ट्स देने पड़ेंगे। अब आप प्रयास किस दिशा में कर रहे हैं, किस डायरेक्शन में करते हैं, ये आपके ड्यूरेशन और पीरियड ऑफ टाइम को फिक्स करेगा, जिससे आप सारी चीजों को उस निश्चित अवधि के अंदर कंप्लीट कर पाए। So guys, success is dependent on efforts, nothing else apart. चलिए भैया शुरू करते हैं आगे। तो रिवीजन वर्ड्स की ओर बढ़ते हुए उम्मीद करूंगा आप सभी लोग मैक्सिमम इस सेशन की रीच को करेंगे और लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। तो पहला वर्ड आपकी स्क्रीन पर आता है और यहां से हम लोग सारी चीजों को आगे कैरी करते हैं, ठीक है भाई, क्लियर एवरीवन? कोई दिक्कत किसी को यहां पर मुझे लगता है नहीं होनी चाहिए एट एनी कॉस्ट, ठीक है। तो चलिए भैया पहला word on your screen now कल का, ठीक है। चलिए भैया स्टेटस को, स्टेटस कोस्ट वर्ड था ये हमारा, क्वेस्ट क्या मतलब था इसका? तो आप देख सकते हैं यहां पर मछलियों का जो स्थिति है, अगर आप इसे इसमें चेंज करोगे they will die. So better वो कहां रहे, अपनी जो करंट पोजीशन है कहां पर, एक एक्वेरियम में, एक पानी के माध्यम में। तो स्टेटस कोइस्ट का मतलब क्या हो जाता है? Current situation of something, right. अगर हम देखें हम हमारे घर में या बाहर जा रहे हैं या कहीं भी, तो करंट सिचुएशन की बात करेंगे तो that is the one. So current situation, current position, जिसे हम लोग क्या बोलते हैं, स्टेटस क्वेस्ट कहते हैं। क्लियर एवरीवन, याद रहेगा ये बात, स्टेटस। अच्छा, इसके साथ एंटे लग जाएगा तो यथास्थिति, पुरानी स्थिति में जो था, मान लो प्रेजेंट में आपने कुछ बदलाव किया है तो उस प्रेजेंट के बदलाव को ना ध्यान में रखते हुए पुरानी स्थिति को, लेकिन इसका मतलब क्या होता है, करंट सिचुएशन। डिफरेंस याद रखिएगा। चलिए भैया नेक्स्ट पर आते हैं, परमानेंस। देखो भाई क्या थे क्या से क्या हो गए देखते देखते। अगर किसी ने देखा हो तो मुन्ना भाई एमबीबीएस में नवाज साहब क्या बने थे, एक चोर का किरदार निभाया था, याद होगा आप लोगों ने अगर देखा हो कभी। तो अब आप देख सकते हैं he is one of the finest lead actors जो लीड कर रहे हैं तमाम सीरीज को, इवन मूवीज को भी लीड कर रहे हैं और उन्हें सक्सेसफुली डोमिनेट कर रहे हैं। तो ये इन्हें अपने एफर्ट्स से मिला और इस शोहरत यानी प्रोमिनेंस के ये हकदार भी हैं। सो एमिनेंस, ऑल्टीट्यूड, शोहरत, इसका मतलब होता है ऊंचाई, है ना। शोहरत हम लोग क्यों बोल रहे हैं? क्योंकि वो एक ऑल्टीट्यूड पर पहुंच गए हैं, एक मुकाम जिसे बोल सकते हैं, हिंदी में क्या भी बोला जा सकता है, मुकाम, ठीक है। Good morning, good morning guys, thank you so much for joining in, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, चलिए भैया एमिड, सॉरी, एमिड का मतलब आप देख सकते हैं ये सारे लाल पिन है, बीच में एक ब्लू पिन आ गया, तो ये एमिड है। इसके मतलब क्या है, सीधे सीधे अगर हम बात करें कि जितनी भी चीजों की बात कर रहे हैं उन सबके मध्य कोई चीज है, सो मध्यस्थता की बात अगर की जा रही है तो उसे हम लोग क्या बोलते हैं, एमिड, ठीक है। ये एक प्रेपोजिशन है, ध्यान रखिएगा, ये पोजीशन बताएगा मैक्सिमम लिए। So during, in middle of, ये किसी भी चीज का क्या बताता है, के मध्य, ठीक है। सो एमिड शब्द को जरूर ध्यान रखना। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट इज पिवट। ये मैंने आपको कल भी बताया था, ये किससे बना है, पिविटल से। किससे बना है भैया, पिविटल से। तो बताओ जरा इसका मतलब क्या होगा। अब आप रास्ते पर जा रहे हो, आपके सामने दो डाइवर्जन आए और आपको पता है आपकी डेस्टिनेशन यहां है। अब मन करता है यार ठीक है इस तरफ चलते हैं, मन करता है इस तरफ चलते हैं, लेकिन जिस इंसान के जीवन में एक बोलते हैं ना स्ट्रेट फॉरवर्डनेस है, उसे पता है मेरा लक्ष्य क्या है, वो सीधे ही जाएगा। सो पिवट का मतलब क्या हो जाता है, पिवट डोंट पॉज, यानी कहने का मतलब क्या है कि जो सेल्फ सेंटर्ड होते हैं, कर्म प्रधान होते हैं, जिनकी प्रायोरिटी एक डेस्टिनेशन है, वो हमेशा रुकते नहीं है, बढ़ते जाते हैं। तो कहने का मतलब प्रधान आधार, सेंट्रल एस्पेक्ट किसी भी चीज का, ठीक है। पिविटल से याद रखना, वाइटल का मतलब क्या हो जाता है, इंपॉर्टेंट हो जाता है। पिविटल भी एक प्रकार से इंपॉर्टेंट होता है, लेकिन ये किसी भी चीज का क्या बताता है, अगर हम बात करें स्पेशली तो दैट शोज बेसिकली, अगर हम बात करें तो प्रधानता किसी भी चीज की, ठीक है।
Clear everyone? दोस्तों एक बार यार जल्दी से शेयर करो, सभी लोग हैं कहां हो? Like share like share like share, come on come on everyone. अगला क्वेश्चन, चलिए भैया नेक एंड नेक। देखो भाई भाग मिल्खा भाग का वो सीन आपको याद आ रहा होगा। So this is called neck and neck competition. कौन जीतेगा, किसका नाम आएगा? सो नेक एंड नेक क्या दिख रहा है यहां पर आपको? दोनों में से कोई भी, अब कहीं ना कहीं बहुत क्लोज कंपटीशन है, ठीक है। सो नेक एंड नेक आप लोग अपने लिए भी यूज कर सकते हैं अगर आपके साथ साथ कोई और व्यक्ति भी तैयारी कर रहा है जो एकदम उसी लेवल की तैयारी कर रहा है जिसकी आप कर रहे हो। सो हम बोलेंगे ना हम दोनों के बीच में एकदम नेक एंड नेक, बोलते हैं ना क्लोज टाइट, एकदम नेक एंड नेक कंपटीशन है, ठीक है। तो याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट पर आते हैं रैंक एंड फाइल। ये एक ईडियम है, राइट, और एसएससी वाले हमारे प्यारे साथी तो इसका विशेष ध्यान रखें। क्यों? क्योंकि इंपॉर्टेंट पॉइंट ये रहता है। Good morning, good morning, good morning, thank you so much Sanchita. चलिए भैया, तो अगर हम बात करें रैंक एंड फाइल की, तो देखिए बोलते हैं ना रैंक माने एक क्रम, ठीक है, और फाइल, जो लोग रैंक और फाइल में जीवन गुजार रहे हैं, समझ रहे हो आप लोग, तो क्या हो जाता है वो क्राउड या कॉमनर्स, ठीक है। तो भैया फाइल के चक्कर लगा रहे हैं, फाइल के चक्कर में पीडब्ल्यूडी के चक्कर लग रहे हैं, तो ऐसे क्या बोलते हैं हम लोग, क्राउड या कॉमनर्स, आम जन जिसे कहा जाता है, ठीक है। हिंदी में क्या बोलते हैं, आम जन। नेक्स्ट पर आते हैं, चले भैया रन ऑफ, क्या हो जाता है ये रन ऑफ? अब आप देखिएगा, अब इस वाटर को अब आप इसे रोकने की कोशिश कर सकते होगा, कुछ नहीं भाई, जिस बहाव के साथ ये आ रहा है इसके सामने जो आएगा उसे ये बहा ले जाएगा, कुछ नहीं टिकना इसके सामने। जिस फ्लो के साथ ये पानी बह रहा है, अब आप सोचोगे कि इसको रोक लें या फिर हम इससे जूझ लें या इससे लड़ लें, तो संभव नहीं है। तो कहने का मतलब क्या हो जाता है, इसके सामने सब बैनिश और डिसमिस हो जाएंगे, इसीलिए जैसा है वैसा चलने दो। सो बैनिश हो जाना, डिसमिस हो जाना, ये किसको बताता है, रन ऑफ को। क्लियर? आगे बढ़ते हैं। चलिए भैया रिपोजिटरी, देखो भैया इस पिक्चर को देखकर क्या लगता है, रिपोजिटरी शब्द का मतलब क्या हो जाता है? रिपोजिटरी शब्द किसको रिप्रेजेंट करता है, लुकिंग एट दिस पिक्चर, तो आप देखते होगे एक प्रकार की वॉल्ट है। वॉल्ट का मतलब तिजोरी, जिसमें पैसे से रखते हैं, हाँ या ना। तो कहीं ना कहीं इस चीज को रिप्रेजेंट अगर हम देखें तो क्या रिप्रेजेंट करता है ये, एक, एक प्रकार का स्टोरेज, जहां पर चीजों को स्टोर करेंगे, ठीक है। फाइल फील स्लीपी, तो यार एक काम करो, सोलो इकट्ठा, देखो इसमें कोई बुरी बात नहीं है, पढ़ाई करते समय नींद आती है, स्वाभाविक है, but it's fine, you can sleep, take a complete sleep, even six hours, ten hours, twelve hours, एक बार इकट्ठा सो लो यार, मन भर लो, बात खत्म। स्टोरेज, ठीक है, वेयर हाउस जिसे हम लोग बोलते हैं, ठीक है, याद रखना। आगे आ जाते हैं, next is statutorily, right. Statute word से ये बना है, स्टेट्यूटरली का मतलब क्या होता है आप देख सकते हैं, ये कानून, ये कानून के हाथ हैं, ये मतलब आप देखते होगे ये जनरली मूवीज में आपको देखने मिलता है, ऑर्डर ऑर्डर, ठीक है, बुक्स रखी हैं, तो सारी चीजें स्टेट्यूटरली हो रही हैं, मतलब संवैधानिक या कॉन्स्टिट्यूशनली हो रही हैं, सारी चीजें रेगुलेशंस के आधार पर हो रही हैं, जैसे रूल्स एंड रेगुलेशंस है उस बेसिस पर चीजें चल रही हैं, तो दैट इज स्टेट्यूटरली, ठीक है। गाइस देखो भाई इंपॉर्टेंट वर्ड्स क्यों हैं ये, क्योंकि आपके पैराग्राफ क्लोज टेस्ट कहीं भी आपको मिलेंगे ये हर एग्जाम में। नेक्स्ट पर आते हैं स्कॉर्चिंग, देख रहे हो धूप कितनी तेज है कि जमीन एकदम सूख गई है। अब बताओ भैया ऐसी धूप को कैसी धूप कहेंगे? स्कॉचिंग हीट, स्कॉचिंग हॉट, एकदम झुलसा देने वाली, आग लग जाए, है ना। आपने कभी देखा हो जैसे जून में, जून में ही मान लेते हैं, मई जून की जो गर्मी है, 12 बजे के बाद अगर आप धूप में निकल रहे हो without having the complete sleeves, तो आप देखोगे घर एक दो घंटे बाद आओगे तो you will find the difference, है ना, ये ब्लैक वाइट हो जाता है, सो दैट इज स्कॉचिंग, ठीक है, बर्निंग, सल्ट्री। नेक्स्ट पर आते हैं मैकेब्रे, ठीक है, मैकेब्री भी बोलते हैं इसको, मैकेबर भी बोलते हैं। एडजेक्टिव है भैया, देख लो, अगर आपको याद हो कि छोटे बच्चों को डराया जाता था, हम लोगों को भी आज भी डर लगाता है कुछ लोगों को तो, है ना। सो ये मैकेब्री किसको रिप्रेजेंट करता है? ये रिप्रेजेंट करता है कहीं ना कहीं एक्सट्रीमली एट्रोशियस या भयंकर। ये आपको याद होगा, मैं नागिन तू सपेरा, है ना, आ, मतलब अमरीश पुरी साहब, है ना, हमेशा कंट्रोल करते रहते थे नागिन, तो ये भाई अक्सर यूज करते हैं जो तांत्रिक लोग होते हैं। नेक्स्ट पर आते हैं ग्रोटस्क। क्या लग रहा है पिक्चर देख के? Look at the picture and how you get to know who is the one, either it's girl, boy, clone, क्या। तो भैया कुछ समझ ही नहीं आ रहा, एक अजीब सा चित्र दिख रहा है, विचित्र परिस्थिति समझ में आ रही काफी ज्यादा, है ना। सो ग्रोटस्क एक एडजेक्टिव होता है दोस्तों। क्या होता है ये? एक एडजेक्टिव। इस पिक्चर को देखकर क्या समझ में आता है? बहुत बड़े, देखो सभी लोग जवाब दे रहे हैं, लाइक जरूर कर देना साथियों। हार्श, जेरिंग, विचित्र, जिसे हम लोग बिजारे भी कह सकते हैं, ठीक है, जैसे ही शब्द विचित्र दिखा बिजारे, स्ट्रेंज भी जिसे हम लोग कह सकते हैं, ठीक है, तो याद रखना दैट इज ग्रोटस्क। आगे बढ़े, क्लियर है एवरीवन? थम्स अप करो यार, तुम लोग है कंजूसी कर रहे हो आजकल बहुत है। चलिए भैया सिनर्जी, एक बात ध्यान रखना, अगर आपको किसी भी चीज में सफलता लेनी है, अगर आप टीम वर्क कर रहे हैं तो हर एक मेंबर में सेम स्पिरिट होनी चाहिए, right? Without that same spirit, without that same energy, nothing can be done. So synergy is a noun, synergy is a noun. अब आप देख सकते हैं यहां पर this is called perfect collaboration. आप देख सकते हैं किस तरह से ये घूमेंगे, राइट? तो इनको क्या जरूरत है? सिनर्जी की, यानी जैसे हिंदी में क्या बोलते हैं तालमेल, इंग्लिश में क्या बोलेंगे कोलैबोरेशन, या फिर जैसे क्या बोलेंगे cooperation. Without synergy this project can not be completed. Without synergy this project cannot be completed. Remember this one. Next is vigilante.
विजिलेंटे, ये वर्ड हम लोग पढ़ चुके हैं, विजिल है ना, बिगिल मत पढ़ना है इसको, बिगिल साउथ की मूवी है एंड दैट इज डिफरेंट, ठीक है। तो विजिल वर्ड जो है वो निगरानी के लिए बना हुआ है, विजिलेंट्स जिसे हम लोग बोलते हैं, ठीक है ना, बिल्कुल बहुत बढ़िया तालमेल, क्या बात है। तो विजिलेंटे जो वर्ड है ये होता है वो व्यक्ति जो बदला ले, पनिश करे। मैंने आपको याद भी कराया था एवेंजर जो थे, है ना, सजग, एवेंजर, कास्टिगेटर, स्काउच। स्काउच का मतलब क्या होता है अपने आप में? पनिशमेंट। जो क्या करे, कास्ट की बातें जो कर रहा है उन्हें क्या करेगा, वो पनिश करेगा, तो कास्टिगेटर इसे पनिश करेगा, याद रहेगा आपको। नेक्स्ट पर आ जाते हैं, दैट इज इनकर्जन। इनकर्जन, देखो भैया, हाँ तालिबानी लोग एकदम तैयार हैं धावा बोलने के लिए, सो है ना। तो इनकर्जन, इनकर्जन, इन पर कर्जा है, अब इन पर क्या कर दो, धावा बोल दो। सो इनकर्जन का मतलब क्या हो जाता है, धावा, sudden attack, inroad, raid. Raid कभी बता के तो नहीं पड़ेगी, इसे बोलते हैं फलाने फलाने नेता के यहाँ रोड रेड पड़ गई है। अब रेड कहीं बता के तो पड़ने नहीं वाली कि नहीं भैया रेड रेड है मैं पड़ जाऊं क्या, तो ऐसा तो पॉसिबल नहीं है। राइट एवरीवन, बहुत बढ़िया, अनुज, युगेंद्र, शुभंकर, प्रिया, वेल गुड। चलिए गाइस नेक्स्ट पर आ जाते हैं। तो एक इंपॉर्टेंट अपडेट गाइस, अभी 10 बजे तक आप लोग अगर एनरोल नहीं किए तो एनरोल कर लो, बिकॉज कंप्लीट फाउंडेशन और सिलेक्शन पोस्ट का बैच स्टार्ट हो रहा है 10 बजे, मैं जिसमें क्लास लेने वाला हूं आज टेन ओ क्लॉक, ठीक है। फर्स्ट क्लास है, इंट्रोडक्टरी क्लास है, don't miss that because this is going to be historic, ठीक है। मजेदार होगी पहली क्लास और आपको समझ में आएगा कि हाँ how you have to study. So I always say introduction is always important than any other class. CGL का मेंस का बैच आप एनरोल कर लीजिएगा और अभी आपको डबल वैलिडिटी मिल जाएगी लेकिन 10 बजे तक, so don't miss this opportunity, ठीक है। अभी आप जा सकते हैं adda247.com पर एप्लीकेशन पर, तो प्लीज याद रखिए डबल वैलिडिटी 10 बजे तक है केवल। गैदरिंग स्टॉर्म, चलो भैया गैदरिंग मतलब इकट्ठा करना, स्टॉर्म माने तूफान, तूफान इकट्ठा कर रहे हैं। देखो सीधी सीधी बात है, कांग्रेस की जो परिस्थिति इस समय देखने मिल रही है वो ऐसी ही है, वो खुद के अंदर की जो परिस्थितियां उन्हें नहीं संभाल पा रहे, बाहर की चीजों को बस समेटने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है। तो ये देखो यहां पर लिखा हुआ है ऑथर ने, no outside talent can help the Congress unless it nurtures, पालन पोषण इट्स रूट्स, जो उनके बेस है, जो मजबूती वाले अधिकारी हैं, उनके जो लीडर्स हैं, उन्हें कम से कम समेट के तो रखे, है ना, अपने वर्कर्स की रिस्पेक्ट करे। तो यहां पर एक आप देख रहे होगे ड्रामा चल ही रहा है पंजाब में, एक जबरदस्त स्टेप ले लिया अमरिंदर सिंह जी ने कि भाई जाओ, नहीं सुन रहे, और उधर मतलब अफरा तफरी में सिद्धू जी ने भी क्या कर दिया, प्रेसिडेंट चीफ से, यहाँ एक वर्ड हाफ यूज हुआ है, यस, है ना, आवेश में, अभी हम लोग डिस्कस करेंगे इसे, ठीक है। तो this is the one paragraph discuss ये करेंगे, failing on food, because starvation के ऊपर है, एग्जाम में ये क्वेश्चन पैराग्राफ राइटिंग में आ सकता है। Failing on food, recent data on child malnutrition, malnutrition कुपोषण को कहते हैं, अंडरस्कोर माने हम लोग पढ़ चुके हैं हाईलाइट करना, ठीक है, the value of good school meals. तो इस पैराग्राफ को डिस्कस करते हैं बड़े इत्मीनान से, ठीक है। चलिए भैया, तो इडियम्स एंड फ्रेजेस से शुरू करेंगे सीधे स्ट्रेट फॉरवर्डली, और उम्मीद करूंगा आप सभी लोग जबरदस्त तरीके से सेशन को शेयर करेंगे यार, है ना। Please do share the session everyone, maximum maximum maximum. I would request everybody to do that as soon as possible, ठीक है, तो जिससे हम सारी चीजों को और आसानी से डिफाइन कर पाए, ठीक है भाई। तो चलिए भैया, पहला ईडियम आपके स्क्रीन पर रखा जाए और ताबड़तोड़ तरीके से सभी लोग आंसर करेंगे। So cut a sorry figure, जल्दी से बताएं, cut a sorry figure, your time starts now. चलो चलो कम ऑन एवरीबॉडी, एक बार मैं शेयर कर दूं जल्दी से, बाकी सभी लोग भी शेयर जरूर करें यार, है ना, because your sharing can help us to go move on move on move on, ठीक है। चलिए भैया, ऑल डन। तो कट अ सॉरी फिगर का मतलब क्या हो जाता है अगर हम बात करें पर्टिकुलरली, तो ये रिप्रेजेंट करता है, जैसे मान लो आप किसी से पहली बार मिले, ठीक है, अब पहली बार मिलने पर बोलते हैं ना, first impression is always the last impression, first impression is always the last impression. तो मतलब भैया आपने इंप्रेशन कैसा दिया, एकदम सॉरी टाइप, पहली बार में सॉरी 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 मैं गलती से ऐसा बोल गया, मेरा ऐसा उद्देश्य नहीं। सर कभी कभी क्या होता है, लोग ओवर एक्साइटेड हो जाते हैं, पहली बार हम किसी इंसान से मिलते हैं तो बड़े एक्साइटेड हो जाते हैं, तो इस चीज को थोड़ा सा ध्यान रखना है। आगे आते हैं, ब्रिंग टू लाइट। चलिए भैया, ब्रिंग टू लाइट, अभी तक सब अंधेरे में था, अब फाइनली उजाले में आ गया। मतलब चलो चलो, इंट्रोड्यूस, रिवील्ड, सीन या ब्रॉट टू लाइफ। तो सब कुछ अभी तक क्या था, एकदम मतलब अंधेरे में था, अब जाकर मुझे पता है तुमने ऐसा किया है, तुमने मेरे पीठ पर छुरा भोंक दिया है, हैं? तो revealed, finally everything is revealed, light में आ गया। नेक्स्ट पर आते हैं, the young boy's act put his father in a pickle. ठीक है, उस जवान बच्चे ने जो हरकत की उसकी वजह से उसके फादर पिकल, अचार में आ गए। बताओ जरा, in a funny position, in a serious position, in a sad situation, in an unpleasant situation. क्या लगता है आपको यहां पर कौन सी सिचुएशन या पोजीशन है क्या ये? चलिए बेटा टाइम्स अप, देखते हैं कितने लोग इसका सही जवाब दे रहे हैं। कम ऑन एवरीवन, फटाफट फटाफट सभी लोग जवाब देते जाएं। बिल्कुल देखो भैया, सभी लोगों के सटीक जवाब आते हुए। इन अ पिकल का मतलब क्या होता है? देखो फनी तो नहीं होगा, सीरियस हो सकता है, सैड नहीं होगा, अनप्लेजेंट एकदम ऐसी सिचुएशन जो काफी ज्यादा निंदनीय हो, सामने वाले को डिफिकल्ट भी बोल सकते हैं, ठीक है। सो सीरियस पोजीशन से बढ़िया सिचुएशन बोलना ज्यादा अच्छा हुआ क्योंकि यहां सिचुएशन का सेंस है। सो इन अ पिकल का मतलब एम्बैरेसिंग सिचुएशन भी हो सकती है, अनप्लेजेंट भी हो सकती है, डिफिकल्ट भी हो सकती है, ठीक है। ऐसी सिचुएशन जो मतलब आसानी से कोप ना की जा सके, ठीक है। तो आंसर इज डी। नेक्स्ट पर आते हैं, to to chew someone out, one of the repeated idioms. Yes, अगर मैं बात करूं तो ये रिपीटेड ईडियम्स में से एक है, एग्जाम में पूछा जा रहा है लगातार, तो जल्दी से बताएं क्या होगा इसका मतलब, टू च्यू समवन आउट।
Reprimand someone severely, to discourage someone who is going to start a new venture, बोले तो बिजनेस, टू सेव समवन, किसी को बचा लेना, to bore someone by talking ceaselessly, बिना रोके बोलते जाना। ऐसे लोग आपके आसपास होते हैं, इन लोगों से जरूर बच के रहिए। तो बताइए जल्दी से क्या होगा इसका सटीक आंसर। कम ऑन एवरीवन, चलो चलो यार सभी लोग लाइक करो जल्दी से, हैं लाइक में कंजूसियां होने लगी हैं, आप बताओ भाई क्या जमाना आ गया है, लाइक शेयर में कंजूसी कर रहे हो आप लोग भाई के लिए, हैं दैट्स नॉट गुड। चलिए भैया, तो आंसर क्या होगा? किसी को बोलता है ना चबा के फेंक दिया, मतलब डांट फटकार लगा दी बुरी तरह। ऐसे देखो होता क्या है, इसको समझने के लिए याद हमेशा रख पाओगे। जैसे आपने देखा कभी किसी को डांट लगाते हैं तो जनरली लोग इस तरह से, है ना, समझ लो दांत एकदम च्यू करते हैं। So this is the one, बुरी तरह से किसी को डांटना। By a long chalk, I think ये आप लोगों ने अभी तक नहीं पढ़ा होगा, एक इंपॉर्टेंट ईडीएम है, बताएं जरा। By a long chalk, suddenly, occasionally, case of emergency solutions, majority, बताइए। चलिए चलिए बोलिए भाई, बोलिए बोलिए ना, चुप क्यों हैं, बोलिए। चलिए चलिए, क्या होगा by a long chalk? So this long chalk represents what? Yes, very good. So this long chalk represent majority. Long chalk. अब देखो बड़ी चौक है, लिखते जा रहा है लिखते जा रहा है, तो जो लिखने में बिलीव करते हैं वो सब उसे सपोर्ट करेंगे, तो मेजोरिटी मिल गई उसे, आया ना। जैसे बहुत सारे लोग नोट्स में बिलीव करते हैं, सर नोट्स नहीं बने तो काहे की पढ़ाई, है ना। कुछ लोग नोट्स से ज्यादा शॉर्ट नोट्स में बिलीव करते हैं, तो मैं उन लोगों को बिल्कुल समर्थन करता हूं शॉर्ट नोट्स वाले। तो कभी भी मेरा सेशन अटेंड करो, एक छोटी सी डायरी बना लो यार, डेली आपको कुछ ना कुछ सीखने मिलेगा, दैट्स फॉर श्योर, तो जरूर ध्यान रखें। चलिए भैया, अब हम आते हैं सीधे सीधे किस पर, वर्ड्स पर। किस पर आते हैं? आज के 1 अक्टूबर के जबरदस्त वर्ड्स पर। विश्वास दिलाता हूं एग्जाम में आपको एज इट इज वर्ड्स मिलने की पूरी कोशिश रहेगी, बिकॉज आजकल एडिटोरियल पैराग्राफ से वर्ड्स आ रहे हैं। आप देखेंगे कोई डिफिकल्ट वर्ड्स नहीं है अगर आप रेगुलर अटेंड कर रहे हैं, क्योंकि कुछ चीजें आसान लगती हैं हमें जब हम रेगुलर अटेंड करते हैं। तो देखिएगा पहला वर्ड आपके स्क्रीन पर क्या है, मैल न्यूट्रिशन। अभी देखा था मैल वर्ड के बारे में कई दफा बता चुका हूं, इसका मतलब होता है नेगेटिव, बुरा। सो, पोषण का कुपोषण, न्यूट्रिशन से पहले मैल लग गया, कुपोषण, अंडर नरिशमेंट भी जिसे कह सकते हैं। जैसे if we are talking about some place, हम किसी विशेष जगह या गांव की बात कर रहे हैं जहां पर पोषण सही से उन्हें नहीं मिल पा रहा है, सरकार भी वहां ध्यान नहीं दे रही है, तो वहां जो बच्चे होते हैं, नवजात शिशु जो होते हैं, मेल न्यूट्रिशन का शिकार हो जाते हैं और जिसकी वजह से उनकी बॉडी प्रॉपरली डेवलप नहीं हो पाती। ठीक है, सो ये कुपोषण से बिल्कुल बचाने की जरूरत है जहां तक संभव है। अब यहां कुछ लोग शादी में आप देखो कितना खाना वेस्ट कर देते हैं, तो यार इन चीजों का ध्यान रखें। मैं आप लोगों से एक रिक्वेस्ट करूंगा, it's my humble request to everyone, whenever you have food anywhere, restaurant, hotel, hotel, घर पे, शादी में, कहीं भी, please take that much you can have, don't waste it यार, डोंट वेस्ट इट।
हमारे पास आज है, उन लोगों के पास नहीं है, तो at least we can help them, ठीक है। नेक्स्ट पर आते हैं स्लिपेज। स्लिपेज का मतलब क्या होता है? एन एक्ट ऑफ स्लिपिंग, फिसलन जिसे बोलते हैं। अब ये फिसलन का मतलब क्या हो जाता है, जैसे अगर हम बात करें पार्टी छोड़ रहे हैं तो गद्दी हाथ से निकल गई, स्लिपेज बोल सकते हैं, है ना, याद रखना। कुछ लोग मुख्यमंत्री बनने का सपना देख रहे थे लेकिन उनके हाथ से गद्दी निकल गई। कुछ लोग प्रधानमंत्री होने का सपना देखते हैं, गद्दी उनके हाथ से निकल गई, slippage. The boots sole prevents slippage. अब जो बूट है, आपके जूते हैं, उसका जो सोल है वो फिसलन यानी फिसलने की परिस्थिति को क्या करता है, अवॉइड करता है, प्रिवेंट करता है, रोकता है। नेक्स्ट पर आते हैं स्टंटिंग। देखो भैया आया जबरदस्त वर्ड। अब हमने तो स्टंट सर वही सुने थे क्या कि मूवीज वगैरह में जो होते हैं स्टंट परफॉर्म हो रहा है। स्टंटिंग एक वर्ब भी है, ठीक है। इसका मतलब क्या हो जाता है, जैसे आपने देखा होगा कि अगर किसी को प्रॉपर खाना नहीं मिला, कभी-कभी ऐसा होता है, जैसे वो कॉम्प्लेन का एड क्यों आता है, क्योंकि किसी की हाइट यूजुअली इतनी होनी चाहिए, नहीं हो पाई। तो अगर बात करें तो बौनापन यानी कहने का मतलब किसी की हाइट, किसी की डेवलपमेंट को अगर हम कम कर रहे हैं, दबा रहे हैं, तो हम उसे क्या बोलते हैं, स्टंटिंग, सप्रेसिंग या डाफिंग। डॉफ का मतलब मैंने आपको बताया था बौनापन, है ना, याद रखना, बौनापन मतलब जिसकी हाइट कम है। Dry summer seems to have stunted the tree. अब आप देखिए शहर में परिस्थिति क्या बन गई है कि बहुत ज्यादा गर्मी पड़ रही है और इसकी वजह से जो पेड़ पौधे हैं वो अपनी हाइट पर ग्रो नहीं कर पा रहे हैं, सीधी बात। नेक्स्ट पर आ जाते हैं, चलिए भैया नेक्स्ट इज अमालगमेट। देखिए वर्ड्स देख लो, आप खुद देख लो। अब ये वर्ड्स आपको एज इट इज अगर मिल रहे हैं एग्जाम में तो क्या हर्ज है पढ़ने में, सीखने में। सो अमालगमेट किसको रिप्रेजेंट करता है, मिलाना, ब्लेंड या कंपोजिट। कंपोजिट के साथ साथ जिसे मैं मिक्सचर कहूंगा या हाइब्रिड नेचर, ठीक है, हाइब्रिडाइजेशन। सो अमालगमेट मिलाना चीजों का, ठीक है, क्लियर। नेक्स्ट पर आते हैं, एग्जाम्पल देखो, सिल्वर अमालगमेटेड विथ मर्क्यूरी। अच्छा ये एक प्रोसेस होता है, आपको पता है टूथ फिलिंग होती है तो सिल्वर और मर्क्यूरी को मिला दिया जाता है, तो सिल्वर अमालगमेटेड विद मर्क्यूरी, ठीक है, ये टूथ फिलिंग में काम आता है। नेक्स्ट पर आते हैं क्रेशस, क्रेशस, राइट, क्रेशस पहली बार शायद सुन रहे होंगे कुछ लोग, और कुछ लोगों ने सुना होगा क्रेशस शब्द को। इसका मतलब होता है, आपने देखा होगा किंडरगार्टन या प्री किंडरगार्टन कहना ज्यादा अच्छा है। तो आपने देखा होगा छोटे बच्चों के प्री स्कूल्स होते हैं, डे नर्सरी, जहां पर मतलब पेरेंट्स उन्हें छोड़ा आते हैं कि ठीक है भाई तुम यहीं रहो, यहीं सीखो, है ना, हमसे ना संभल रहे तुम। सो डे नर्सरी प्री स्कूल जिन्हें बोलते हैं, यहाँ जहां से बच्चों को बोलते हैं ना एटलीस्ट स्कूल में बैठना आ जाए, फिर इन्हें आगे हम लोग, अ, ट्रैवर्स करेंगे, ठीक है। तो it is one of the first cities to establish creches. अगर हम बात करें तो पहले इतना ज्यादा जब हम लोग पढ़ा करते थे, आप में से कुछ लोग भी होंगे जो मुझे सुन रहे होंगे, तब इतना प्री स्कूलिंग पर कहां ध्यान देते, सीधे नर्सरी में आए। अब ये प्री नर्सरी है, नर्सरी से पहले, ठीक है ना, सो दैट इज क्रेशेस। आजकल काफी ट्रेंड में आप देख रहे होगे। नेक्स्ट इज हेवायर। हेवायर का मतलब क्या हो जाता है, व्याकुल, डिस्टर्ब या कंफ्यूज्ड।
अब देखो भैया, अमरिंदर सिंह साहब रिजाइन कर दिए, तो पूरा जो पंजाब है, पूरा जो देश में जो कांग्रेस की व्यवस्था है वो एकदम डगमगा गई। अब लोगों के दिमाग में आने लगा, जैसे हाल ही में आपने कपिल सिब्बल साहब का इंटरव्यू सुना हो, उसमें वो अब छीटाकशी करने लगे हैं, तो फिर माखन साहब दोनों एक दूसरे से कि इनको इन्होंने ही कुर्सी दिलाई थी, वो आप देखते होंगे। ये एक स्वाभाविक नेचर है, जब हम अपने पार्टी प्रेसिडेंट के प्रति कोई नेगेटिव, अ, बात बोलते हैं तो obviously people come and defend, जानते हुए गलत है फिर भी करना पड़ता है इनको। ऐसे लोगों को शास्त्रों में चापलूस कहा गया है, ठीक है। सो हेवायर का मतलब क्या होता है? व्याकुल, डिस्टर्ब्ड या कंफ्यूज्ड हो जाना, पता ही नहीं चला कि ये क्या हो गया अचानक से, ठीक है। So the strategy went haywire, ठीक है, जो स्ट्रेटेजी बनाई थी वो सब क्या हो गई, एकदम, अ, डिस्टर्ब कर दिया उसने सब कुछ, ठीक है, सारी चीजें एकदम खराब कर दी, ठीक है, याद रखिएगा। चन्नी साहब, बिल्कुल बिल्कुल, आगे बढ़े, नेक्स्ट पर आते हैं। चलिए भैया, ट्रिमवरेट, ये वर्ड यूज हुआ है किसके लिए? कांग्रेस की तिगड़ी यानी सोनिया गांधी जी, ठीक है, प्रियंका गांधी जी और राहुल गांधी जी, ठीक है, एसपीजी की बात हो रही है ये, ठीक है। तो इनके लिए तिगड़ी यानी ग्रुप ऑफ थ्री, यानी जिसे क्या बोलेंगे, ट्रायो, ट्रम्पवेरेट, ट्रिमवेरेट एक प्रकार से तीन लोगों का ग्रुप जो होता है उसे कहते हैं। The party has question the authority of the triumvirate, ये अब आप समझ गए होंगे, पैराग्राफ से ही लिया गया टर्म है ये लाइन। तो उन तीनों की जो अथॉरिटी है उस पर क्वेश्चन उठने लगे हैं क्योंकि लोग छोड़ छोड़ कर जा रहे हैं, because there must be something wrong, ठीक है। फैक्शनल, फैक्शनल वर्ड बना है फैक्शन से। अब फैक्शन वर्ड मैंने आपको पहले भी बताया था, ग्रुप को बोलते हैं। फैक्शन किसको कहते हैं? ग्रुप को कहते हैं, ठीक है। सो फैक्शनल किसको रिप्रेजेंट करता है? गुटी, ये समझते हो, ग्रुपबाजी, है ना, बिल्कुल बिल्कुल, बहुत बढ़िया। तो थोड़ा सा इसको ध्यान रखिएगा, यहां पर फैक्शनल ग्रुप को रिप्रेजेंट करता है गुटी या ब्लॉक या कोलिजन। ये कोलिजन क्या होता है? एक प्रकार का संगठन, ठीक है, याद रखिए। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट इज स्क्रैम्बल, ये एक साथ यूज हुआ है पैराग्राफ में, फैक्शनल स्क्रैम्बल। बता दूं मैं आपको, ये दोनों एक साथ यूज हुए, ये इसका एडजेक्टिव है, ये नाउन है। तो गुट्टीय संघर्ष है ना, यानी कहीं ना मेले स्ट्रगल जिसे कहेंगे हम लोग, जैसे ऑब्वियसली कांग्रेस पार्टी के जो लीडर थे, अब आप समझ गए होंगे वहां पर, तो ये संघर्ष चल रहा है। हालांकि पार्टी प्रेसिडेंट को उतना अभी फर्क नहीं पड़ रहा है क्योंकि चलने दो, पार्टी जाती जा रही है, अपन तो सुरक्षित हैं। तो एग्जाम्पल देखो, अ फैक्शनल स्क्रैम्बल, ठीक है, अ फैक्शनल स्क्रैम्बल। नेक्स्ट पर आते हैं, अक्रू। चलिए भैया, अक्रू का मतलब क्या हो जाता है? जैसे क्रू मेंबर, जैसे मान लो, अ, आपने कोई प्रोजेक्ट स्टार्ट किया, अब आपको क्या चाहिए उस प्रोजेक्ट पर काम करने के लिए? क्रू मेंबर्स, तब जाकर तो उसको आप सफल बना पाएंगे। सो एक्यूमुलेट, अमास, इकट्ठा करना जैसे हम लोग बोलते हैं, ठीक है, गैदर जैसे कह सकते हैं, गैदर, राइट, अक्रू करना। आगे बढ़े, चलिए भैया, they accrued vacation time to enjoy, उन्होंने वेकेशन टाइम को इकट्ठा किया किस लिए? एंजॉय करने के लिए। गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग कोई, very well done, thank you so much.
एक बार यार शेयर करें सभी लोग यार, मैक्सिमम आप सभी लोगों से दरकार, उम्मीद, भरोसा, विश्वास रहेगा। एक बार जल्दी से सभी लोग शेयर करें। नेक्स्ट पर आते हैं रीसेंटमेंट। Next is resentment. Resentment क्या है? नाराजगी, रैथ जिसे बोलते हैं, क्रोध जिसे कह सकते हैं, ठीक है। अब आप समझ गए होंगे इस रिसेंटमेंट के चक्कर में उथल पूरा आप समझ रहे हो ना, उस पैराग्राफ से लिए गए वर्ड्स हैं ये। इससे पहले वाला पहले वाले से लिए गए, कौन सा? मैलन्यूट्रिशन वाला। तो वर्ड्स को रिलेटिव है। ये क्या होता है? I don't have any resentment. जैसे हो, होता क्या है यार, तुम्हें क्या नाराजगी है, क्यों नाराज हो मुझसे, मैंने ऐसा क्या कर दिया तुम्हारा। अक्सर लोग पूछते हैं ना जब कोई व्यक्ति रिप्रेजेंट नहीं कर पा रहा है, ठीक है। तो <clears throat> रिकॉर्ड है क्या क्लास, किस बात का रिकॉर्ड लेना है तुमको क्लास में? हाँ तुम लोगों तो मतलब ये अच्छा रिकॉर्डेड है भी तो सीखने से मतलब होना चाहिए ना यार, क्या कहते हो तुम लोग? कभी कभी ऐसी परिस्थिति आती है, तुम लोग सब समझदार हो, हाँ फिर भी एकदम जबरदस्त हो। चलिए, so I don't have any resentment, मुझे तुम लोगों से कोई नाराजगी नहीं है। देखो आप लोग बोल देते हो रिकॉर्ड चल रहा है, अरे ठीक है चल रहा है। हफ आया था वर्ड, अभी मैंने बोला भी था, हफ का मतलब आवेश में। कभी कभी आपने देखा होगा कि हम गुस्से में गलत स्टेप ले लेते हैं, फिर हमें लगता है ये क्या हो गया, है ना। तो कहीं ना कहीं ऐसी परिस्थिति बन जाती है कभी कभी हमारे साथ, तो <clears throat> आप ऐसी परिस्थिति से बिल्कुल दूर रहें। हफरा तफरी, आवेश में कोई डिसीजन ना लें। अक्सर कहा जाता है आवेश में लिया गया डिसीजन हमें खराब बना देता है, ठीक है। सो आवेश में कोई भी डिसीजन नहीं लेना है, ये प्लीज ध्यान रखें। आवेश का मतलब थोड़ा सा धैर्य रखो इसके प्रति। अब बहुत सारी बातें हैं, स्टोरीज हैं, कभी मौका मिलेगा तो will let you know once again. एक बार जल्दी से फिर से संडे संवाद करेंगे कभी। ही रिजाइंड इन अ हफ, आवेश में आकर उसने क्या कर दिया, रिजाइंड कर दिया, रिजाइन कर दिया, ठीक है। चलिए भैया आगे आ जाते हैं, नेक्स्ट वर्ड पर आते हैं। थोड़ा सा ताबड़तोड़ सीखना क्योंकि ये इंपॉर्टेंट और रिपीटेड वर्ड्स हैं, ठीक है। थर्ड स्लाइड रिपीटेड वर्ड्स की होती है editorial में। नेक्स्ट इज ब्रेस। ब्रेस का मतलब क्या हो जाता है, एक प्रकार से किसी को क्या करना, एनिमेट कर देना, जान नहीं थी जान फूक देना, बोलते हैं ना जान फूक देना, ठीक है। सो ब्रेस का मतलब हो जाता है सजीवन कर देना, एनिमेट, एनर्जाइज, एनलिवन या स्पाइक, यानी किसी नई योजना ने उन लोगों में ऊर्जा भर दी जो हताश हो गए थे कि अब हमारी नौकरी नहीं लगेगी, ठीक है। नेक्स्ट पर आ जाते हैं अबेट। अबेट का मतलब उकसाना, आपने देखा होगा अक्सर हमें लोग उकसाते हैं और वो सफल भी हो जाते हैं। ये देखना लोगों का ब्रेन गेम सुना होगा आप लोगों ने, बड़ा जबरदस्त तरीके से ब्रेन गेम खेलते हैं। आप लोगों ने इस चीज को बखूबी देखा होगा कि कुछ लोग आपको आक्रामक बोलते हैं ना, उत्तेजित करने की कोशिश करेंगे, लेकिन तारीफ तो तब है तब आप उत्तेजित ना हो, सामने वाला हताश हो जाए, यार ये क्या, ये तो उत्तेजित हो ही नहीं रहा। बात समझ में आ रही है? तो याद रखिएगा इस चीज को, ठीक है। चलिए चलिए एक बार जल्दी से सेशन को शेयर करें। अच्छा एक और बात मैं आपको बताऊं यहां पर, ठीक है, कि वर्ड्स को ध्यान से सुनिएगा, ठीक है, इंपॉर्टेंट है। आगे आते हैं एंगस्ट। चलिए भैया, एंगस्ट वर्ड किसको रिप्रेजेंट करता है? एंगस्ट मतलब एंग्जाइटी, फियर, ड्रेड या अप्रहेंशन।
जिसे हम लोग डर कहते हैं, है ना। क क क क क क किरण, मतलब Kiran, if some Kiran is there, Kiran must be there, so don't offence me, है ना। तो कोई गाना है ना इसका बड़ा फेमस सा, जादू तेरी नजर, क्या बात, पुराने गाने पुराने ही हुआ करते थे। तो एंजाइटी, फियर, ड्रेड, अप्रहेंशन को रिप्रेजेंट करता है। नेक्स्ट इज एनकलकेट। देखो जितना जल्दी आपको समझ में आ जाए उतना अच्छा है, इसीलिए बच्चों को एनकलकेट करके रखो कि बी स्पिरिचुअल, बी मोरल। याद रखना, किसी ने कहा था कि एजुकेशन से अपराध रोके जा सकते हैं, मैंने कहा एजुकेशनिस्ट सबसे ज्यादा अपराधी हैं आज के समय में। ये बात बिल्कुल सही है। मतलब एक एजुकेशनिस्ट ऐसा नहीं है कि अपराध नहीं करता, बिल्कुल कर सकता है, है ना। बड़े-बड़े जो गैंगस्टर्स होते हैं, they all are well educated. Moral education की कमी के कारण लोग अपना पथ भ्रम हो जाते हैं, तो इसीलिए जरूरत है हमें स्कूल में हर प्रकार से मोरालिटी सिखाने की। That's really very important. So instil, implant, fix करना, समझाना किसी को। नेक्स्ट इज ऑस्टेंटेशियस। देखा है कभी आपने, एक व्यक्ति का नेचर काफी ऑस्टेंटेशियस होता है। जैसे भाई थ्री इडियट्स का जो अपना भाई था ना, एकदम मतलब पांच लाख की वॉच, पांच लाख के शूज, है ना, तुमने खराब कर दिए। क्या नाम था उसका, नाम ही भूल गया मैं। गधे से शादी कर रही हो, क्या था वो, समझ गए ना तुम लोग, बस। सो ऑस्टेंटेशियस भाई, हर चीज में उसे प्राइस का टैग बताना होता था, दिखावटी था, शोई था, डिस्प्ले, फ्लैम्बॉयंट जिसे बोलते हैं। नेक्स्ट पर आते हैं बिगेट। क्या बात है, बिगेट का मतलब क्या होता है, कहीं से किसी चीज का उत्पन्न होना, उभरना, जिसे हम लोग बोल सकते हैं। सुहास, क्या बात है, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, सुहास था नाम। देखो मानव रिमेम्बर्स एवरीथिंग, मानव को सब पता है, है ना, मानव क्योंकि मानव है। चलिए भैया, तो उत्पन्न करना, एंजेंडर जिसे बोलते हैं, जेनरस स्पाउन। अब देखो फादर वर्ड का यूज क्यों किया है, बिकॉज किसी चीज का जनक, किसी चीज से किसी चीज की उत्पत्ति होना, ठीक है। नेक्स्ट पर आते हैं इफिजी। देखो भैया इफिजी वर्ड याद रखना, ये यूज होता है आजकल। इफिजी का मतलब बोलते हैं ना, मनुष्य तो एकदम गलतियों का पुतला है, है ना। So human beings are the effigy of mistakes, ऐसा बोल सकते हैं। सो, पुतला, स्टेचू जिसे बोलते हैं, मॉडल, कार्विंग, कार्विंग का मतलब रूप देना, ढालना, डमी जिसे कह सकते हैं। तो इफिजी याद रखिएगा। Shall we move forward everyone, आगे बढ़े। Next last word is cult. Cult आप लोगों ने सुना होगा, उम्मीद करता हूं। ये कर्ट किसको रिप्रेजेंट करता है बताता हूं यहां पर आपको। जैसे आपने देखा होगा कभी-कभी हम बहुत रूड हो जाते हैं चीजों को लेकर, है ना, और <clears throat> हमें इतना रूड नहीं होना चाहिए, एकदम स्थिर और स्थायी रहने का कोशिश करना है, है कि नहीं।
ठीक है, तो आंसर इज रूखा, ब्रस्क, एब्रप्ट या ब्लंट। आगे बढ़े, चलो यार एक बार जल्दी से सभी लोग शेयर करो यार, हैं 200 को टच करने में पैसे तुम्हें तो, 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 तो आलस आता है। लो भाई सीएनजी में प्राइस हाइक हो गया, मतलब आदमी करे तो क्या करे, सब जगह तो पैसा ही बढ़ रहा है। शिक्षा का जो मूल आधार है, अगर आप थोड़ा सा समझो तो शिक्षा का मूल आधार केवल इतना सा है कि आपके अंदर उत्पत्ति जागरण हो। लेकिन आजकल आप देखो शिक्षा का आधार सब भूल ही चुके हैं। ठीक है, all up to us. One word substitution पर आते हैं। चलिए भैया, पहला one word, a person who insist on adherence to formal rules और लिटरेरी मीनिंग। एक व्यक्ति जो रूल्स और रेगुलेशंस पर ज्यादा ध्यान दे, लिटरेरी मीनिंग्स पर, ठीक है, बताओ जरा, पैरागॉग, लिटरलिस्ट, पेरेंट या स्कॉलर। ठीक है, स्कॉलर, स्कॉलर का मतलब ज्ञानी, लिटरलिस्ट जो लिटरल बातें बोलते हैं, स्पष्ट, स्थायी। पैरागॉग किसे बोलते हैं? टीचर या इंस्ट्रक्टर को, पैरागॉग। आंसर क्या होगा? Parent. Parent is the correct answer. आगे बढ़े, ठीक है, नेक्स्ट पर आते हैं। एन एसोसिएट इन क्राइम। देखो अक्सर ये देखा होगा, है ना, मैंने तो देखा है, मतलब आप लोगों ने भी देखा होगा, फेसबुक पर लोग बड़ी जल्दी से ट्रैक करते हैं अपने दोस्त को, है ना, और वहां लिख देते हैं। क्या बात है, बहुत बढ़िया। चलिए, तो ये मेरा पार्टनर इन क्राइम, मतलब मैं आई वाज लाइक समटाइम्स क्यों भाई क्या अपराध कर रहे, डेली अपराध कर रहे हो, है ना। तो लिटरलिस्ट नहीं होगा मानव, जो लिटरल रिप्रेजेंटेशन पर स्थिर रहता उसे बोलते हैं, ठीक है। So remember this one, B is not the correct answer. अब बताओ जरा इसका मतलब an associate in crime, accomplice जिसे बोलते हैं, ठीक है, क्या बोलते हैं जिसे? अकम्प्लीस। इटनरेंट का मतलब क्या होता है? ये यात्रा, ट्रेवल। फिलिस्टीन जिसे मतलब कोई कला वाला से प्रेम नहीं है, है ना, ठीक है। कैलस मतलब कठोर। आंसर क्या होगा? अकम्प्लीस, ठीक है, accomplice is the correct answer. चलो भाई आगे बढ़ते हैं। रब और वाइप आउट, मिटा देना, ठीक है। कभी लड़ाई हुई है कॉलेज वगैरह में? होती है यार, ठीक है, तो स्कूल में लड़ाई हुई होगी, कॉलेज में नहीं होगी होगी तो, तो वहां आपने देखा होगा कि बस मैं अगली बार दिख मत जाना वरना चेहरे को खत्म कर दूंगा तुम्हारा, है ना, मिटा दूंगा तुम्हें। तो आंसर क्या होता है? दैट इज प्लंडर, लूटना, टर्मिनेट हटाना, रिमूव हटाना, इफेस मिटा देना। बोलता ना फेस तक मिटा दूंगा अगर चेहरा तेरा दिख गया तो मुझे, है ना, मैं आज के बाद उसकी शक्ल तक नहीं देखूंगा। कभी कभी गुस्से में लोग बोलते हैं good morning, good morning Sushmita, ठीक है। आगे बढ़े, क्लियर है? ठीक है, तुम लोग मतलब घुमक्कड़ी, क्या बात है। आगे बढ़े, नेक्स्ट पर आ जाते हैं। No longer in existence, no longer in existence, कोई भी चीज अब अस्तित्व में नहीं रही। बताओ, डिलीट, ऑब्सोलेट, इनएफिशिएंट या फिर इनविंसिबल।
चलो चलो कम ऑन एवरीबॉडी, फटाफट से बताओ। टाइम्स अप। डिलीट माने हटा देना, बिल्कुल सही है। एग्जिस्टेंस में ना रहना, ऑब्सोलेट जिसे बोलते हैं, ठीक है। है डिलीट भी आंसर, लेकिन एक्चुअली ऑब्सोलेट एग्जैक्ट वर्ड है कि जो अब चलन में ना रहे, है ना, अस्तित्व में ना रहे। इनएफिशिएंट मतलब जिसके अंदर एफिशिएंसी कम है। इनविंसिबल अजय को बोलते हैं, जिसे जीता ना जा सके, ठीक है। आंसर इज ऑब्सोलेट। नेक्स्ट पर आते हैं, किलिंग वंस सिस्टर, अपनी ही बहन की हत्या। चलो चलो दोस्तों एक बार शेयर करो यार, 200 टच करके आते हैं फटाफट से, जल्दी से, come on everyone, I know you people can do it, do it everybody. Killing of one sister, तो हम लोग सारे वर्ड जानते हैं मुझे लगता है, fratri brother, matri mother, sorori sister और रेजी किंग, राजा जी, ठीक है, राजा से याद रखना रेजी साइड। आगे बढ़े, चलो भाई, आंसर इज सोरोरी साइड। चलो भैया अब आते हैं इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज पर, फटाफट से आंसर करने के लिए तैयार रहे सभी लोग। रिमोट, आजकल रिमोट टीवी वह सब जगह क्यों होते हैं? Good morning, good morning, Radhe Radhe. Late क्यों हो Radhika? That's not good, daily late आना, हाँ थोड़ा जल्दी अलार्म लगाओ, है ना, स्नूज कम करो सब लोग। चलिए, सो रिमोट का मतलब क्या होता है? रिमोट एरियाज जिसे हम लोग बोलते हैं, दूर दरस्थ जो एरियाज हैं, दूर दूर हैं काफी ज्यादा, तो उन्हें हम लोग क्या बोलते हैं? Remote areas, that is far. Far बोले तो डिस्टेंट, फार बोले तो डिस्टेंट, ठीक है। रिफाइंड का मतलब जिसे फिर से ठीक किया। एलिवेटेड ऊपर उठा हुआ, एलिवेटर परमानेंट आप जानते हैं। आगे बढ़े, नेक्स्ट पर आते। चलिए भैया, जेनत, जीनतमान सुना है, जीनतमान, तो जीनत को कैसे याद रखें? जन्नत, जन्नत कहाँ है? सबसे उच्चतम बिंदु, जन्नत, सॉरी, हाँ जी, तो जीनत का मतलब क्या हो जाता है? Highest point of something, that is peak. अच्छा, नेडर इसका क्या हो जाता है? नादिर जिसे बोलते हैं, एंटोनिम। इसका बॉटम मोस्ट पॉइंट, ये क्या होता है? बॉटम, ठीक है। रिफ्लेक्ट आप जानते हो तो आंसर क्या होगा? That is peak. पिनेकल भी बोल सकते हैं, पैरामाउंट भी बोल सकते हैं, there are a lot of words. Next is lethargy. Lethargy का मतलब जल्दी से बताएं। क्लेवरनेस, फ्रिवोलस, लेजीनेस, पीयरलेस। चलिए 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 साथियों, टाइम्स अप। क्लेवरनेस चतुराई, फ्रिवोलस ओछापन, ओछापन जानते हो, कुछ लोग एकदम ओछापन रखते हैं, है ना, फ्री में वो लस्सी पीता है, ऐसे याद रखना, पैसे ऐसे नहीं देता, वो काफी नीच पैटी है। Laziness is the correct answer. Lethargy का मतलब क्या होता है? आलस्यमय, राइट, आलस्यमय, ठीक है, बहुत बढ़िया। हाँ अबिस्मल भी बोलते हैं, बिल्कुल बिल्कुल सही बात है, बिल्कुल सटीक जवाब। नेक्स्ट, चलिए भैया जेजून, ये जो जून की गर्मी है ना, मतलब बस कलेश कर देती है। सो जेजून याद रखिए। इंटरेस्टिंग, सटायराइज, नेटिव या प्रोफाउंड, एंटोनिम बताना। अच्छा मैं वही सोच रहा हूँ, मैंने कहाँ गए सारे, कुछ तो है ही नहीं। तो बताओ भैया जे जून, ये जो जे जून, जून की गर्मी है ना, ये एकदम मतलब क्या होती है, बोरिंग है ना, काफी ज्यादा क्या कर देती है, बोरिंग, क्योंकि बाहर जाने नहीं देते, घर में ही रहो, बोरिंग कहीं ना कहीं एकदम परेशान कर देना है ना, एकदम बोर्डम जिसे बोल सकते हैं। तो आंसर क्या होगा, इंटरेस्टिंग। सेटायर मतलब मजाक, हास्यास्पद। नेटिव का मतलब उसी जगह से संबंधित, देशज जिसे कह सकते हैं। प्रोफाउंड किसको बोलते हैं, डीप। अच्छा, प्रोफाउंड नॉलेज के लिए भी यूज करते हैं लोग, ठीक है, he has profound knowledge about his subject, ठीक है। Good morning, good morning guys, ठीक है। चलिए चलिए दोस्तों, एक बार लाइक कर दें जो भी नए साथी जुड़े हैं, लाइक और शेयर, लाइक और शेयर की दरकार, ठीक है। नेक्स्ट, चलिए भैया वेंचर सम, देखो भैया वेंचर शब्द आ रहा है यहां पर, वेंचर का मतलब रिस्क यानी बिजनेस। अब आप बता सकते हैं, मुझे लगता है जो रिस्क और बिजनेस, रिस्क में मतलब बिजनेस में रिस्क ले सकता है, है ना, रिस्क बिना इश्क, ऐसा ही कुछ डायलॉग था ना उसका, वेब सीरीज कौन सा, स्कैम 1992। तो बताओ भैया वेंचर रिस्क कौन लेगा, जिसके अंदर साहस है, जो रिस्क नहीं ले पाएगा वो टिमिड है यानी कायर है, ठीक है। तो आंसर क्या होगा, दैट इज बी। टॉलरेंट जो चीजों को समझ पाए, झेल पाए। कंफाउंड भी एक प्रकार से क्या होता है, जो चीजों को रेक्टिफाई करके समझ पाए, ठीक है, बहुत बढ़िया। बॉर्डर, माना तुम डांट खाने तैयार रहो, मुझे लग रहा है कि तुमको डांट की सख्त आवश्यकता है, हैं? कंफाउंड किसी भी चीज को क्या बोलता है, कहीं ना कहीं कंफ्यूज कर देना सरप्राइज की तरीके से, या मैं बोल सकता हूं किसी भी चीज को गलत साबित करना, दैट इज आल्सो कंफाउंड, ठीक है। कंफाउंड नहीं होगा प्रिया, गलत साबित करना है ना, कंफ्यूज कर देना, ये होते हैं ये, ठीक है। आगे बढ़े, नेक्स्ट। चलिए भैया एरर बताना है। Bharat asked him that which was the way to the post office, बताओ। चलो चलो एवरीवन, सिंपल एरर है, कोई ज्यादा डिफिकल्ट नहीं है। और 10 बजे एप्लीकेशन पर आज क्लास है मेरा, 10 A M, don't miss that, ठीक है। फर्स्ट क्लास है, इंट्रोडक्टरी क्लास है, जबरदस्त तरीके से ज्वाइन करें सभी लोग, ठीक है, भारी तादाद में ज्वाइन करें। और अभी डबल वैलिडिटी है, कोड लगा लेना वाई टू सेवन एट, अगर नहीं किया एनरोल तो। चलो भैया दैट भी आ रहा है, विच भी आ रहा है, कहाँ की इंसाफी है ये, आई मीन कहाँ की नाइंसाफी है ये, हाँ दैट भी यूज कर रहे हो, विच भी यूज कर रहे हो, remove that, well done Chetna, very well done. That हटा दो, बस काम हो जाएगा। Bharat asked him which was the way to the post office, ठीक है, तो ए इज द आंसर। चलिए भैया finally let's move on to The editorial discussion, failing on food, बड़ा विशेष मुद्दा है ये। अगर if you observe that, if you feel that, it's, it's really very disastrous. People are unable to have proper nutrition and they are dying these days. बहुत जरूरी है बच्चों को तो कम से कम प्रॉपर फूडिंग देना। So recent data on child malnutrition underscore the value of good school meals. अच्छा, वो मतलब मध्यान्ह भोजन सुना होगा आप लोगों ने, हम लोग क्या मध्यान्ह भोजन की एक पॉइंट ऑफ व्यू यहां पर बताया जाता है, तो उसके पॉइंट ऑफ व्यू पर ये डिस्कशन का पार्ट यहां पर बनेगा। ठीक है, चलो भैया आगे बढ़े तो देख लेते हैं। पहले आप लोगों के पास है 45 है, देखो पढ़ना जरूर क्योंकि यहां पर आपको कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मिलेंगे आपके आने वाले एग्जाम के लिए। तो go for it, read everyone. मैं अपने आप को कर लेता हूं यहां से गायब, 50 सेकेंड्स हैं, गो फॉर इट। पतियाना नहीं है, ठीक है, और सबको रीड करना है, nobody will nobody will skip it. All done. कुछ चीजें इंपॉर्टेंट होती हैं तो बिल्कुल भी मान, मान, माना करो, ठीक है। रिकॉर्डेड बोल दो, देख लेंगे। अच्छा चलिए, सो लेट्स गेट स्टार्टेड, देख लेते हैं। The approval of the PM Poshan scheme. देखो भैया एक नया स्कीम आपके लिए, देखो जीए का भी पॉइंट यहां से आपको देखने मिलता है। The approval of the PM Poshan scheme by the cabinet committee on economic affairs until 25-26 comes at a critical time when real income declines and the economic impact of COVID-19 pandemic have affected the ability of families to ensure good nutrition. अब आप देख लो यहां पर इस पैंडेमिक ने क्या-क्या गुल खिला दिए। जो अप्रूवल था पीएम पोषण स्कीम का कमेटी के द्वारा ऑन इकोनॉमिक अफेयर्स, कब तक, 25-26 तक चलना था, जो comes at a critical time, जो कि अब ऐसे समय पर आ गया जो काफी क्रिटिकल लग रहा है। व्हेन रियल इनकम डिक्लाइंस, जब आपकी मूल इनकम ही डिक्लाइन होने लगे, and the economic impact of COVID nineteen pandemic have affected, और जो इकोनॉमिक यानी आर्थिक रूप से अगर देखा जाए तो कोविड नाइनटीन पैंडेमिक जो है उसको अफेक्ट की गई है योग्यता फैमिलीज की, जिससे अच्छा न्यूट्रिशन उन्हें सुनिश्चित करने की बात है, वो सब इंपैक्ट पे आ गए।
The findings in phase one of the national, अगर हम बात करें यहां पर फैमिली हाउसिंग ऐसा कुछ है, एन एफ एच एस, फैमिली से संबंधित है, कहीं ना कहीं इसकी फुल फॉर्म एग्जाम में आ सकती है, तो प्लीज ध्यान ध्यान रखना, एक बार मैं कंफर्म कर लूं। नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे, बिल्कुल नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे, ठीक है, national family health survey for 22 states and union territories in December 22 were shocking. क्या शॉकिंग था? चाइल्डहुड स्टंटिंग, ड्वार्फ, अब आगे देखो स्टंट, डार्फ हो रहे हैं तेरह राज्यों में। देयर वाज हाई प्रिवेलेंस, प्रचलन ऑफ एनीमिया, बच्चों के अंदर खून की कमी देखने मिल रही है, and women wasting was a serious concern in 12 states. तेरह में बच्चों की हाइट प्रॉपरली नहीं बढ़ पा रही है, बारह राज्यों में देखा गया कि बच्चों में खून की कमी बहुत ज्यादा रूप से देखने मिल रही है। द स्लिपेज, आ गया word, over the previous survey period exposes, क्या एक्सपोज करता है? द वर्सनिंग स्काउच, स्काउच माने बदतर परिस्थिति, पनिशमेंट अभी देखा था, of malnutrition threatening to deprive millions of children of a fully productive adult life. अब आप समझ रहे होगे क्यों खाना बर्बाद नहीं करना है हमें। गाइस आज ठान लो कि खाना बर्बाद मत करना, बस बहुत जरूरी है यार। डार्फ बोना अनीमिया बोलते हैं खून की कमी को, ठीक है, आगे बढ़ते हैं। So the slippage over the previous survey, यानी जो पहले वाला सर्वे था उससे हम दूर रह गए, वंचित रह गए। एक्सपोज क्या कर रहा है? वर्सनिंग स्काउर्ज ऑफ मैलन्यूट्रिशन, यानी अब यहां पर स्काउर्ज का मतलब अटैक मान लो, ठीक है, प्रभाव बोल सकते हैं, इंपैक्ट बोल सकते हैं, ठीक है ना, तो याद रखिएगा। थ्रेटनिंग, डराते हुए, टू डिप्राइव, वंचित करना, मिलियंस ऑफ चिल्ड्रन, यानी बहुत सारे चिल्ड्रन को वंचित करते हुए, of a fully productive adult life. It will take a serious effort to address this hidden crisis backed by strong budgetary commitment. It will take serious effort, यानी बहुत जरूरी है, ये क्या लेगा, एक बहुत सीरियस एफर्ट लेगा, प्रयास लेगा। दिस हिडन क्राइसिस, इस क्राइसिस के बारे में पता ही नहीं है, backed by strong budgetary commitment, इसके लिए भी एक स्ट्रॉन्ग बजटरी कमिटमेंट की जरूरत है सेंटर की तरफ से। The centrally supported hot meal program in government and government aided schools covering 11.8 crore children will be supplemented with nutritional elements in identified aspirational district and area where high anemia. यानी जरूरत है जो 11 से ऊपर करोड़ लोग बच्चे हैं उनको कहीं ना कहीं गवर्नमेंट एडेड स्कूल्स में या गवर्नमेंट मील प्रोजेक्ट के अंतर्गत खाना दिया जा रहा है, वो खाना एकदम न्यूट्रिशनल होना चाहिए, तब जाकर चीजें आसान रहेंगे, ठीक है, और इट्स रियली वेरी इंपॉर्टेंट। बहुत बढ़िया, ठीक है, आगे बढ़े, चलो भाई।
आगे बढ़े, नेक्स्ट पर आते हैं। The scheme which is proposed to be extended to pre-primary children provides for social audit, creation of school nutritional gardens to source fresh produce, involvement of farmer producers, organizers as providers and lays emphasis on local food tradi-, traditions. देखो, एक स्कीम जो प्रपोज करती है एक्सटेंड करना प्री प्राइमरी चिल्ड्रन के पॉइंट ऑफ व्यू पर, प्रोवाइड क्या करना है उन्हें, social audit, creation of school nutritional gardens, क्या बनाना चाहिए इसके अंतर्गत, ये गार्डन्स बनाना चाहिए, involvement fresh farmer producer organisations का, जो कि लोकल फूड ट्रेडिशन को बरकरार रखे और एकदम शुद्ध खाने की बात कहे। While these are positive figures, जबकि ये पॉजिटिव फिगर्स हैं, momentum towards eradicating malnutrition hinges crucially on, देखो हिंजेस और इसके साथ ऑन फिक्स प्रेपोजिशन, निर्भर होना, annual budgetary outlays and proof of Poshan's working will lie in measurable outcomes. कहीं ना कहीं अगर हम बात करें जैसे स्कीम की, तो उसका सफल होना इस बात पर निर्भर करता है कि किस तरह से चीजें आगे दिखाई जा रही हैं, ठीक है ना, और किस तरह से चीजों को रिप्रेजेंट किया जा रहा है, ठीक है। बहुत बढ़िया। स्लिपेज का मतलब मैंने अभी बताया था, फिसलन, जो फिसलना एक्चुअल पॉइंट है उसके बियॉन्ड जाके बात करना, राइट। आगे बढ़ते हैं, चलिए भाई। सो गाइस एक बार फिर मैं आपको बता दूं अबाउट दिस बैच, 10 बजे इसमें मेरा क्लास है अभी, इंट्रोडक्शन, ठीक है, सिलेक्शन पोस्ट वाला भी। वहां पे कभी आपको वन ट्रिपल नाइन में मिल जाएगा, 1624 अगर 6 महीने वाला लेना है तो ये 12 महीने की वैधता है, है ना। मेंस का बैच भी आ रहा है तो कोड यूज करना है Y two seven eight, it's all up to you. चलिए भैया अब आते हैं मुख्य बात पर। तो देखो भाई लुत्फ उठाओ जितना हो सके, है ना, और कहीं ना कहीं चीजों में थोड़ा सजग भी रहो, क्योंकि इंपॉर्टेंट बात है preparation. Preparation is primarily very important. आप किस तरह से प्रिपेयर कर रहे हो अपने एग्जाम की, ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो आप लोगों को इस बारे में थोड़ा सा सोचना चाहिए और जितना हो जल्दी हो सके चीजों की अपॉर्चुनिटी को ग्रैब कर लो। तो अभी आपको यस डबल वैलिडिटी मिल जाएगी सारे प्रोजेक्ट्स पर। मैं यही चेक कर रहा था है या नहीं, तो अभी भी यार please don't miss this, this really very important opportunity for all of you, ठीक है। तो भैया रोहित मौजूद हैं, ईवा, नेहा, ठीक है ना, आ, मानव, दीपांशी, आरती, विकास, अंकिता, अर्चना, विशाल, जितेंद्र, राही, मोहम्मद अबरार तो अभी थे ही, बहुत बड़े मेरे भाई, शिल्पी, शैल, विकास, क्या बात है, है ना, आ, मानव, शालिनी, ठीक है, सौरभ, अंजलि, नेहा, उज्जवल, विक्रांत, शुभंकर, दीक्षा, Why are you insisting या why are you obstinating या why are you being so obdurate. बहुत बढ़िया मोनिका, सिमरन, शिवम, चलिए भाई शिवम बहुत बढ़िया मेरे भाई। तो गाइस इसी तरह आप लोग भी आंसर कीजिए यार, क्यों मतलब कल का क्वेश्चन छोटा सा है, एरर डिटेक्शन बताना है आपको किस पार्ट में है, ठीक है। आंसर कहाँ करोगे, कमेंट बॉक्स में। और यार सेशन को रिव्यू भी जरूर करो, ठीक है। सभी लोग like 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 share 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 share, और कमेंट का कार्य ना भूलें। आपको कमेंट करना है और रिव्यू देना है हमारा सेशन कैसा चल रहा है, ठीक है। तो ये कुछ छोटी-छोटी चीज़ें हैं जो आप लोगों को और दूसरे लोगों को अलग बनाती हैं और हम अपने बॉन्ड को स्थापित कर पाते हैं, ठीक है। तो मुलाकात करेंगे वापस से अब चार बजे, तब तक के लिए एंजॉय करो। ये रिमाइंडर इस सेशन के तुरंत बाद जरूर लगा देना, चार बजे, चार बजे, ठीक है। डोंट मिस दिस, ठीक है। सो अभी आठ बजे Current Affair एंजॉय करो आराम से, ठीक है। That's all guys, thank you so much from my side. और दस बजे क्लास में सब लोग मिल रहे हैं एप्लीकेशन पर। That's all guys, thank you so much. जय हिंद एवरीवन, राधे राधे बोलो, बांके बिहारी लाल की जय। उम्मीद करता हूं मेरे द्वारा दी गई सारी एजुकेशनल इन्फॉर्मेशन या ओवरऑल इन्फॉर्मेशन आपके लिए हेल्पफुल रहे। Thank you so much, please take care, all the very best. ध्यान रखिए, जय हिंद एवरीवन, है ना। और चार बजे का रिमाइंडर सभी लोगों को लगा लेना है, चार बजे सभी लोग मिलेंगे, ठीक है। Thank you.
Don't forget to like, share and subscribe adda247 channel. Also download adda247 app. Don't forget to like, share and subscribe adda247 channel. Also download adda247 app.